अज़को चार्षमा जिबनलाई देखिने आखा ध्यान को परसंगे में चाचा गर्ष। ध्यान मानव सब्वेता यहां समों गुज्रे रायो यह जाने को एक मात्र नेरी बिकल्प इसको बिकल्प नहीं न भाएगो यह टा आखा हो ते हो ध्यान ध्यान पुरुवक नहीं देखनु परनेचा मानवली होस पुरुवक नहीं देखनु परनेचा मानवली मानवी यह जुन उचाई हो तेहां बाटा हेरदा ध्यान पुरुवक होस पुरुवक संतुलन बाटा इस्पस्ट जस्तो इस्थिर पानी मां आफनो एना इस्पस्ट देख्छूं तेहीं स्थिर दा सान्ती मक्ती मक्छे इस सब्दमा जे सुके भनो त्यू आखा द्यान को आखा हो त्यू आखा होस को आखा हो त्यू आखा जागरीत आखा हो संबेदन सेल आखा हो अब ध्यान के हो हामिले ध्यान लाए छेत्रगत रूबले त्यू अध्यात्मा को मात्र जानकारी को लागी वा अध्यात्मा जो जान सा उसको लागी मात्राई अपनाउने भन्ठानने जस्तोगर्शों अब यो चल लाए अब को मानाव लेपनी इस शरी नहीं ध्यान लाए देखियो भने जाने भने तो अब मानाव सब्धेता सक्यों अब मानव विक्रीद यहां सम्मा भयो अब एसको और को विक्रीद बन्ने अवस्ता चाए तो मानव समाप्त भयो विक्रीद भायर समाप्त भयो ती मानव ले जुन मानिस को छेमता को उचाई ठियो तियो होज ठियो तियो ध्यान ठियो तिसको उपयोग गरे ना तियो चेतन इस्तितिमा मानव गये ना वो विक्रीद भायर गयो तो आजोको सब्वेतामा हमें विक्रीद एंत्र भानेगा छो एंत्र भाने विक्रीद अवस्तामाच हामरो चेतन इस्तितित मानव भन्द धेरे तलाच ताब ध्यान लाई आमले निरिविक कल्प कुरूप मापनावनु पार्ने छो जिबन छो ताब ध्यान छो ध्यान बिना जिबन छो यो सिच्छा दिनु पार्ने छो आब आउने पिणी लाई यो सिच्छा अब तत्काल उपयोग करनु पार्ने छो अब को निरिविकल्प ततकाल जानाई परने ध्यान माँ अब मानव जानाई परने ततकाल ध्यान माँ एदि गय न भने ता आज सम्म को मानव जशरी बिकार भयो जशरी समाप्त भयो जशरी यू कि नस्त भयों एशरी नहीं जाने हो एसरी नहीं जाना को लागय बनी यह सब्शनाई यहां आई सक्यों मानव एति विक्रीत बनाई सक्यों अब उव क्या नासना अनुकूलता नए छाई न वू क्या क्या भांता नुख द्यान लाए समाऊं, जिबन लाए ध्यान पुर्वक अपनाऊं, तो मानव को जिबन को लगछे हो, मानव ले कहां बाट भूल गर्दे आयो, मानिस कुन्द रुपले विक्रीद भयो, यो सबही जानना सकने छाऊं, तो अब ततकाल ध्यान को उपयोग, ध्यान मा जाऊं, तो सब ठोक मिलने छाऊं, सब ठोक जानना सकने छाऊं, तो तो बेभायर मा बलाऊंना पालने छाऊं, अहीले जिया आये को छाऊं, यो भौतिक, अपपांग तो यो बिज्यान को पागल खाना मा द्यानना सक्चाऊं, तावा ध्यान क्यों हो? ध्यान विक्रिद मानावले उपाहे को लागी अपनावने साधन हो जुन साधन अपनाएर ओ सुस्तता तर्पजान छो ओ विक्रिद होना बाट बंच्द छो या फिरी ध्यान टे सोभाविक रूपमाछ़ नैशर्गिक रूपमाच़ मानिसको जुन छे मता हो उशलिर सोभाविक रूपमा नैशर्गिक ग्रूप मां उपयोग गरेको भाहित ध्यान सोभाविक छो ध्यान पून अच्छ उछ पून अच्छ युहांदले बालले निर्फर्तामा नहीं नस्टगर छो अब यहां निर्फर्तामा जुन यांत्रिक्ता लाद्द छो यहां ध्यान नस्टगर जानच यहां ध्यान को हमें सही उपयोग गर दैनाओ तो जिवन विक्रीट होंच यहीं बाठ अब विक्रीट भाई सकेको यांत्रिक भाई सकेको संस्कारित भाई सकेको विक्रीट जिवन लाई ध्यान को साधन वयुग गरे रहा यो भाय द्वारा फिर हो स्मावन सक्षा फिर स्वस्टब न सक्षा फिर यो बिपी दिलाई रोकन सक्षा इसलाइ काटन सक्षा ताब ध्यान सबहले अपनाओ ध्यान पांच बर्ष देखी को बच्चा लाई नहीं देऊं कि नाकि इबच्चा हरू जो संगचन उनिहरू संस्कारेत हून यांत्रिक हून विक्रीत भई सके का हून ता उनिहरू ले बच्चा को लागे नाई सर्गेक ता दिन सक्षा देए ना ता बच्चा ले जे पांच उसले पने विक्रीत भाता बरण नहीं पांच फेरी उसमागो विक्रीत भईरा नहीं जान च जगसमा बाल ले निर्भरता रहन च ता उसले यही यांत्रिक्ता आर्जन गर्च फिर यांत्रिक्ता आर्जन गर्णो जिबन को नाई सर्डिक्ता समाप्त बन्गो नाई सर्डिक्ता भाय न भने ति माना भी यह भोस बन देए तद ध्यान अब निर्भिकल्प रुपमा उपयो गरों यह सोभाविक रुपमा आयको भाय बने यांत्रिक्ता बिक्रीत भाय शाएको जो कोहिले पने उपयो गरों पास बर्ष योको बच्चा लाईने ध्यान देऊं जब वो ध्यानिमा आऊने चया तब सब ठोक आफई बनेचया अब यहां गनल जर्थ केही पनीच आहिना अरुब केहें गनल पारेना मनाभमा ध्यान देनु पारेचक्थ मानावले ध्यान लाई अपनावनेच्या फिर ध्यान क्यों ध्यान तिती जटील चाहिन ध्यान सार अल्च यो केवल होस्पुरबक चलने न हो ध्यान भने को होस्पुरबक चलने होस्पुरबक देखने अल्च भने को होस्पुरबक चलने न भौदिक रुप मा यो अल्ली धेरे फरक चस्तो लागना सक्षा बौदिक रुप मा अंतस कुरुप मा अज गहिराई बर्द आई जान्च तो यहान ध्यान अल्ली जटील चाहिन लाग्षाथ होई जो बेभारिक रुप मा इस्थी आई शान्त होस्पुरबक समभेदन सेल भर बेभारिक ता अपना आउंछ उसको बौदिक रुप मा अंतस दुबेलाई होस्पुरबक बनाउन सक्षा ता हमी संपोन रुपले बेभारिक रुपले ते शांती लाई, ते स्थिर्ता लाई, ते होस लाई, ते सचेत भायरा आमी चलूं, जे चलूंछ, जती चलूंछ, हर आमरो बाहिरी रूप, बाहिरी जिवन यापन को हर रूप मा, ते होस लाई अपनाव, एही होस पुरूबक चलूंछ, ध्यान हो बाहिर, अब बाउदिक रूपले, अब आमनों विचार, मन लाई, हेर नको लागि, अलिकति बाहिर बाट, फिर हटेर, भीत्र आउन पच्छ, जाहानी, आखा बंद गर्ने, गर्थूं यहां बाट फिरी, भीत्र अंतसलाई देखनाको लागि, ध्यान पुरूबक भीत्र देखनाको लागि, ध्यान पुरूबक, मन्र विचार लाई देखनाको लागि, बाहिर अखा बंद गरी एको मात्राई, यो गर्नु नहीं पर्षभने हाई, एसो तो मौन ता अधियान पुरूबक भने हमी मन्र विचार लाई, आपनो अंतसलाई ध्यान पुरूबक, ध्यान को अवस्था मा देखना रहना सक्थूं। अधियान लाई, मन्मा, विचार्मा, बुद्धिमा, अंतस्मा, आमी संग बहिरीर भित्री, इस सम्पूण, जन सम्रचनाचा मानव, सम्रचना, इस्थोल रुपको, सुच्म रुपको, कारण रुपको, जिवात्मा रव शुरिय इस्थिति को, इह हर रुपमा ध्यान पुरुपक देखाउं, हेराउं, बुझाउं रव ध्यान पुरुपक बाहिर संचालित हों, होश पुरुपक, ध्यान को लाईवी, आखा बंद गर बसने, भनिय को होई, भित्र, मंद्र, इचार को इस्थित लाई देखना को लागे, मौन तानाई काफी छ, एती काफी भाई न भने, आखा बंद, भाईर आदा घंटा, एक घंटा को समाए, एती तहो 24 घंटा में, एती बनी हामें दिन सक्दै न भने, 24 घंटा में एक दूई घंटा बनी हामी जिवन को समपून जहां सार छ, जहां अर्थ छ, एसलाई दूई घंटा बनी, दीर हेर न सक्दै न भने, तमानी इस बिक्रित भाईको यहीं बाठ, त जिवन बेर्था भाय, एस तो जिवन को मुल्लेट चाई, 24 घंटा में दूई आखा बंदगर या तिमी सच्छेम छो, मौन ता पुर्वक या अज़े ही सच्छेम छो, तिमी जहां सुके, काम गर दे, संचाली थी रहां दे, होस पुर्वक, होस लया पनाओ, तो ध्यान यहीं लाग दाच, तो ध्यान बाड़ा के मिल दाच, ध्यान बाड़ा, ति अस्थित्य ब्रद सत्पा मिल दाच, तो एस्थिती मिल दाच, ध्यान ले देखताच, बाहिरा ठीक देखताच, और आफुलाई पने ठीक देखताच, स्वेम लाए देखताच, जब स् स्वेम को इस्थिति मा जब आउँछा, स्वेम मा इस्थित जब बनचा, उसले ठीक देखचा, आफू भाहिरा देखचा जब सुमा स्वेम को इस्थिती स्वेम मा इस्थीद बनना सकता है नूँ तब आफू भार देखना सकता है नूँ उसले देखना सकता है बाहर बाट अरुले उधारो ज्यानले यो यो हो तियो तियो यो नाम को तियो तियो नाम को बाहरी शिच्छे द्वारा देखचा ता वो समाम्त भय, उसको बिक्तित्त छाई, उसको अर्थ छाई तो अब हामरो मन पनी हामी संग छाई ना, विचार पनी हामी संग छाई अब हामी संग कही पनी छाई ना, सब इयांत्रिक भयो, तो इसे लाई बिक्रीत भयो भनेगो ताव नाई सर्गिक्ता अब आफनो पन आफनो परकिर्थी आफनो परविर्थी आफनो सुभाब लाई थोरे भाई पन ध्यान दिन। रेसलाई आफो माई समेर दे ध्यान अपनाउं। जब ध्यान अपनाउने चाओं तब सब धोग मिलने चाओं। त्यों देम सम त्यों लक्षे सम मानव जेको लाईगी हो ये जीबन जगत जेहो सब मिलने चाओं। आज़को लाईये थिने। कर दो दिने कर दो दिने चाओं। छोग मिलने चाओं। झाल झाल